और मिरेकल इसलिए बोल रही हूँ मैं, और भगवान की कृपा जो भी बताइए, तो उनके मर्ज़ी के बिना कुछ भी नहीं हो सकता है, भगवान के मर्ज़ी के बिना। तो
Hello friends, welcome back to my channel एक Dream with Sumana के एक नए ब्लॉग वीडियो में आप सभी का स्वागत है। वेरी गुड मॉर्निंग मेरे सभी दोस्तों को और एक बार मेरे चैनल पे। और सुबह का अभी टाइम हो रहा है छः पंद्रह, मतलब छः पंद्रह पे तो मैं आई थी, तो साढ़े छः बज रहा होगा इस टाइम। और अभी हम लोग डिसाइड कर रहे हैं कि ये जो पेड़ पौधा हमारे ऊपर हो रहा है ना, इसका एक्चुअल में क्या किया जाए, क्योंकि एक तरफ से तो कुछ कुछ पौधे सूख भी रहे हैं और कुछ कुछ में देखिए फल अभी भी है। उस दिन भी आपको दिखाया था ना कि तोड़ी अभी भी हो रहा है, मतलब लास्ट टाइम है लेकिन अभी भी तोड़ी हो रही है। तो इसलिए ना सब कुछ हटाने का मन भी नहीं कर रहा है कि धीरे धीरे फल आ रहा है। तो देखते हैं, थोड़ा सा दवाई दे देंगे।
वो वाला कीड़ा आ गया इधर,
कौन सा
जो होल करता है।
मक्खी टाइप ना,
हम्म।
इसमें भी लग गया। ओ इसमें होता है, लौकी कद्दू में होता है वो कीड़ा। ये देखो।
आज के लिए मैंने थोड़ा सा लौकी का बेल काट भी लिया है। और मम्मी जब थी रोज़ बनाती थी मम्मी लौकी की सब्ज़ी, लौकी की पत्ती की सब्ज़ी, लेकिन अभी मैं ना थोड़ा सा आलसपन होता है मुझे, खुद बनाओ खुद काटो खुद खाओ अच्छा नहीं लगता, कोई बना के देता है ना तो बहुत अच्छा लगता है इस टाइम। खीरे की जितने भी बेल थे इन्होंने साफ़ कर दिया, मतलब काट दिया है, क्योंकि बहुत खीरे से ना बहुत ज़्यादा कीड़ा फैल रहा था और उसको काटते काटते ये खीरा अंदर छुपा हुआ था, ये पता ही नहीं चला। हमने तो सोचा था कि एक भी खीरा नहीं खा पाएंगे, लेकिन ये एकदम ताज़ा है देखिए। और साथ में लौकी भी मिल गया हमें, ये भी पत्ते के अंदर छुपा हुआ जा था, जब हम बेल काटे ना उसके बाद दिखाई दिया नीचे। तो आज की सब्जी जो है ना वो तो हो गई है हमारी, लेकिन पालक मेरे पास फ्रीज़ में अभी भी पड़ा हुआ है, देखते क्या बनाएंगे।
फ़िलहाल तो घर का काम शुरू करना पड़ेगा। और कल ना रात को मैंने कपड़ा जो जितनी भी थी रात तक वो सारा मैंने धो दिया था और देखिए सुबह सूख भी गया है, क्योंकि बालकनी में दिया हुआ था ड्राई किया करके। अभी भी मैं हाथ से कपड़ा बिल्कुल भी नहीं धोती हूँ। आप लोगों ने सभी ने मना किया दीदी हाथ से कपड़ा मत धोइए, तो मैं हाथ से नहीं धोती हूँ, मशीन में ही धोया था और ड्राई भी कर लिया था।
तो रात भर में कपड़ा सूख गया है मेरा। अभी इसको मैं फोल्ड करके अलमारी में जहाँ जहाँ पर रहता है, जो जहाँ पर रहता है उसको वहीं पर रख दूँगी। और साथ में इस घर का झाड़ू पोछा जो है ना वो भी साथ साथ में कर लूँगी। और उसके बाद फिर मैं थोड़ा ब्रेकफास्ट करूँगी, फिर जाके दूसरा जो काम है
वो करूँगी, क्योंकि उसमें क्या होगा, मैं मुझे थकावट भी नहीं होगी। और मैं ना वैसे ऐसे ही काम करती हूँ, लेकिन वीडियो में क्या होता है ना, मुझे थोड़ा सा जल्दी दिखाना पड़ता है, इसलिए आप लोग मेरा केयर करते हो, मेरे बारे में सोचते हो, इसलिए आप लोग सोचते हो मैं बहुत जल्दी जल्दी भाग भाग के काम करती हूँ, लेकिन बिल्कुल ऐसा नहीं है, मैं बहुत धीरे धीरे करती हूँ और रेस्ट लेते लेते करती हूँ। तो अभी सुबह का चाय बिठा दिया है, और वो भी बहुत दिनों बाद। मम्मी जब तक थी तब तक चाय पीने का आदत एक था, वो भी दूध वाला चाय नहीं, काला चाय। और मम्मी जब से गई है ना, सच में मैंने चाय पीना बंद ही कर दिया है, और बहुत दिनों बाद आज चाय पी रही हूँ, वो भी ये रस्क बिस्किट की वजह से, क्योंकि ये कल कल नहीं परसों लेकर आए थे रस्क बिस्किट, और जो मुझे चाय के साथ बहुत अच्छा लगता है, आप सभी को भी अच्छा लगता होगा, बताइएगा ज़रूर कमेंट्स करके। चाय पीने के बाद घर का काम जो है वो भी कर लिया है मैंने, और घर थोड़ा सा चेंज लग रहा है ना, यहाँ पर सामान थोड़ा सा, वो भी आपकी वजह बदौलत ही हुआ है, आपकी डांट की बदौलत हुआ है। वॉशिंग मशीन का जगह चेंज हो गया, कूलर का भी जगह चेंज हो गया।
और इससे
इससे क्या हुआ ना, मुझे काम करने में आसानी भी होती है। सही में आइडिया जो आप सभी बताते हो ना, बिल्कुल सही है, मेरे हेल्थ के लिए भी अच्छा है और मेरे काम के लिए भी अच्छा ही होता है। ये बेडशीट कैसा लग रहा है बताइएगा ज़रूर, क्योंकि ये बेडशीट मेरा मुझे बहुत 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 अच्छा लगता है। एक तो बटरफ्लाई वाला बेडशीट और ये दोनों साथ में आया था, प्योर कॉटन है।
उसके बाद भी ना मैंने दो बेडशीट और मंगवाई थी, लेकिन ये दोनों जो मंगवाया था ना एकदम फाइव स्टार, मतलब फाइव तो देना ही पड़ेगा, फाइव आउट ऑफ फाइव देना ही पड़ेगा, क्योंकि इसका कलर भी अभी तक नहीं गया, एक बार भी नहीं गया धोने में, तो बहुत ही अच्छा है। और बिछाने के बाद ना घर का लुक एकदम से चेंज हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए अभी थोड़ा सा पेट पूजा कर लेते हैं, क्योंकि ब्रेकफास्ट करने का टाइम हो गया है। सुबह बाबू को दिया था अप्पम बना के, तो उसी का ही बैटर थोड़ा सा रखा हुआ है, तो सब्जी देके जो बनाते हैं ना अप्पम, वही बनाया था। चटनी भी मेरा बना हुआ है, तो बस इसको बना के फिर जल्दी जल्दी मैं ब्रेकफास्ट करूँगी। फिर आज मुझे थोड़ा सा सामान लेने के लिए कॉम्प्लेक्स भी जाना है, वो भी करना है, तो काम तो बहुत सारा है। और आप लोगों के आप लोगों के साथ एक स्पेशल बात भी शेयर करनी है, तो सब कुछ करेंगे धीरे धीरे। तो चलिए पहले ब्रेकफास्ट की तैयारी जो है ना, पेट पूजा, वो कर लेते हैं।
अभी बीच में एक दिन टाइम निकाल के मुझे कुछ ड्रेस लेनी है। और वैसे तो ये कुर्ती तो ठीक रहती थी अभी कुछ दिन पहले, लेकिन अभी जो टाइम है ना, इस टाइम मुझे ये कुर्तियाँ नहीं आ रही हैं। अभी तो फाइव मंथ रनिंग है, तो इससे पहले थोड़ा टाइम और भी निकालना है मुझे, तो इसलिए थोड़ा सा कंफर्टेबल जो कपड़ा होता है ना, कॉटन हो या थोड़ा सा ढीला हो, वो सही होता है। तो चलिए फ़िलहाल तो इसके लिए भी मुहूर्त निकालना पड़ेगा, कब इनको टाइम हो और कब इनका मूड बने तो तभी लेकर जाएंगे। जो भी हो, अभी मैं फ्रिज से निकाल लिया है पालक। सुबह काटा था मैंने लौकी का साग, लेकिन वो मैंने रख दिया है फ्रिज में क्योंकि पालक का उम्र ज़्यादा हो रही है और इससे ज़्यादा उम्र हो जाएगा ना तो ये ख़राब हो जाएगा, डस्टबिन में फेंकना पड़ेगा। लेकिन ये डस्टबिन में नहीं जाना क्योंकि ये मेरे लिए लेकर आए थे स्पेशली, मुझे ही खाना चाहिए। और सेकेंडली है, बहुत महंगा मिलता है, इसको तो वेस्ट बिल्कुल नहीं करूँगी मैं। मैं आई हूँ अभी के घर में, नीचे देख रही थी मैडम क्या सब्जी बना रही है।
लोहे की है मैडम? हाँ ये तो नहीं पता, ये वो मैग्नेट देख के पता चलेगा असली लोहा है ये क्या है। मुझे भी लेनी है, मुझे भी लेनी है, इसलिए तो पूछ रही हूँ। हाँ
यहाँ पर बन रही है चने की फाड़ू, हिमाचल की फेमस रेसिपी जो मुझे बहुत पसंद है। ये काला चना के बनती है और ये लोहे की कढ़ाई में ना और गाढ़ा हो जाएगा।
हो जाएगा ना,
हाँ वो तो पता है काला हो जाएगा।
पानी डाल देती हूँ थोड़ा सा।
और सही में हाँ घी और जीरा ना।
अब इसमें घी का तड़का मारेंगे ना लास्ट में। हाँ नहीं, एक काला काला दाना होता है वो हमारे इधर मिलता है ना, पर ये आयुष नहीं खाता ना उसको, उसका तड़का मारो ना काला होता जत्थे होते हमारे।
अच्छा सही सही में। ये कितने का लिया है कढ़ाई आप बोल रहे थे?
एक सौ साठ रुपए की असली है ये।
असली कढ़ाई है तो डाउट मत कर मम्मी मम्मी के ऊपर।
यहाँ पे भी पूछा मैंने दुकान में, मेरी दीदी भी बोल रही ना
एक सौ साठ।
लेकिन ये उस दिन गए थे तो वो,
ब्रांड नहीं है था इसीलिए।
है
हाँ ब्रांड तो नहीं है।
अगर महंगी चीज है तो खराब भी तो अच्छी है, सस्ती चीज अगर अच्छा भी है ना और वो वो अच्छी है वो, पर सस्ती तो खराब है।
हाँ नहीं ये डेली यूज के लिए सही है, सही है डेली यूज के लिए।
हम्म नहीं नहीं डेली नहीं अच्छी, इसमें ना पूरी उरी भी तलो ना बात हमारे घर
नहीं वो अच्छा होता है मुझे।
गोभी उबालने के लिए रख के गई थी, साग काट के मैं अभी साग भी बनाना है, साथ में गोभी आलू की सूखी सब्जी भी बनानी है और फाड़ू भी लेकर आ गई हूँ मैं। बहुत टेस्टी बनती है, हेल्दी होता है और मैं तो सूप की तरह पी जाती हूँ, मुझे तो बहुत पसंद है। जो लोग हिमाचल की है, जितनी भी मेरी फ्रेंड अगर हिमाचल की होंगी प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा कि आप लोग फाड़ू खाए हैं या नहीं, पक्का खाए होंगे। मैं क्या मैं भी क्या क्या बोलती रहती हूँ। तो यहाँ पर मैंने साग बिठा दिया है, कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल, फिर पाँच फोरन सूखा मिर्ची और तीन तेज़पत्ता।
डालने के बाद सो जो सब्जी काटा था, आलू गोभी गाजर काटा था, सॉरी गोभी बोल रही हूँ, आलू मूली और गाजर काटा था, बैगन, तो उसको सारे सब्जी को फ्राई करके हल्दी नमक दे के फिर मैंने दे दिया है पालक का साग। और अभी इस साग को ज़्यादा हाई फ्लेम की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैंने छोटे गैस पे इसको बिठा दिया है। साथ में अभी जो आलू गोभी की सब्जी है ना वो भी बना लूँगी। और गोभी बहुत देर से बॉयल हो रहा है तो अच्छे से बॉयल हो चुका है।
ये
दोनों सब्जी बन जाएगी ना तो बस एक तरफ बिठा देंगे चावल, एक तरफ दो रोटी तो सेकना है, क्योंकि ये अभी डाइट पे है। डाइट पे है मतलब रात को दूध पी रहे हैं और दिन में रोटी, बस यही उनका है, क्योंकि खाना अभी कम खा रहा है, खाना है इनको, तो खाने का झंझट नहीं है, बस बाबू और मेरा ही झंझट है, तो इसलिए जल्दी से फटाफट बना लूँगी रोटी, तो टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए इसके बाद मुझे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स भी जाना है, थोड़ा सामान ख़त्म हो गया है घर का, वो भी लेकर आएंगे। और यहाँ पर देखिए मेरा साग भी अभी बन चुका है, बहुत टेस्टी होती है, ऐसे बनाइएगा कभी साग। जैसे नॉर्मली आप लोग तो खाते हैं, लेकिन सब्जी देके बंगाली ज़्यादा खाते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है ये भी। घर के सामान ने मैं मेनली गई थी दाल और चावल के लिए। चावल ज़्यादा नहीं लेकर आई हूँ, चावल तो है लेकिन थोड़ा सा ट्राई करने के लिए दूसरा चावल लेकर आई हूँ। साथ में मसूर का दाल, मूंग का दाल, एक मिक्सचर का पैकेट, मूंगफली, सोयाबीन और चना। यही थोड़ा बहुत ज़रूरी सामान था जो ख़त्म हो गया था। मिक्सचर तो मेरे पास बिल्कुल नहीं था, तो यही थोड़ा बहुत सामान लेकर आई हूँ, जो ज़रूरी था वही लेकर आई हूँ।
खाना बन चुका है और अभी जस्ट मैं कुछ सामान नहीं था घर का, वही सब लेकर आई हूँ। पहले तो एक बात जो आप सभी से बतानी थी वो है आप सभी का सही में आ, बहुत दिल से, मेरे बहुत मतलब दिल की बहुत गहराई से और बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने आ, मेरे प्रेगनेंसी की खबर सुन के बहुत सपोर्ट किया, बहुत ज़्यादा मैसेज किया और अभी भी करते हैं। मैं कोई भी अगर भारी भारी चीज़ तो मैं उठाने की ना उठाने की कोशिश बहुत करती हूँ, लेकिन बाई चांस भी अगर मुझसे थोड़ी बहुत भी गलती हो जाए ना तो आप लोग बताते हो दीदी ऐसा नहीं करना चाहिए। और मैंने आप सभी से बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ, कैसे रहना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। मुझे इतना नॉलेज नहीं था जितना नॉलेज आप लोगों ने मुझे दिया। बहुत सपोर्ट करते हैं आप मुझे, तो इसके लिए सही में दिल से अगर बहुत मतलब धन्यवाद भी करूँ ना तो वो भी बहुत कम हो जाएगा, बहुत छोटा नज़र आएगा। आप लोगों की केयरिंग, इतना आप केयर करते हो मेरे लिए और प्रार्थना करते हो, तो इसके लिए मतलब सही में ये जन्म शायद मेरा इसलिए हुआ था। इतना सारा प्यार इकट्ठा मैं कभी नहीं सोचा था मुझे मिलेगा कभी। और मतलब ये तो है एक चीज़ जो मेरे दिल में था, आप सभी को बताना भी था कि बहुत दिनों से मैं सोच रही थी आपके साथ बताऊंगी, तो ये तो था। और एक बात जो आप सभी ने ज़्यादातर जो क्वेश्चन मुझे आया था वो है कि दीदी आप, मैं मतलब मेरे प्रेगनेंसी को लेके, दीदी आप इतने दिन बाद क्यों, मतलब ग्यारह साल हो गए तो इतना दिन बाद क्यों? सच में ग्यारह साल हो गए, लेकिन ऐसा नहीं है। पहले तो शुरुआत में ऐसा था, सच में जो मैं सच है वही बताऊंगी आप सभी को कि पहले तो मैंने सोचा नहीं था, आ, सोचा नहीं था मतलब मैं सोच रही थी कि यही है, इसको लेके ही आगे बढ़ेंगे और इसको अच्छे से पढ़ाएंगे। और मेरी बेटी ना छोटी सी बहुत सीधी सादी है, बिल्कुल बहुत सीधी सादी है। अगर कोई भी कुछ भी समझा दे ना वो वही समझ जाती है, वही करती है। और मुझे लगता है बहुत मासूमियत थी, अभी भी है उसके अंदर बहुत मासूमियत है। दूसरे बच्चों की तरह नहीं है कि एक्सपर्ट है बहुत, हाँ मतलब घूम फिर के जवाब देना, ये सब उसके अंदर बिल्कुल भी नहीं है। तो इसलिए एक माँ होने की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा डर था कि अगर दूसरा कोई आए तो उसके ऊपर हमारा ध्यान जाएगा और मैं अगर नहीं कर पाऊँगी उतना जितना मैं अभी कर सकती हूँ। तो ये चीज़ मेरे अंदर थी, लेकिन मेरे हस्बैंड की बहुत ही इच्छा थी, उन्होंने बहुत बार बोला था मुझे, लेकिन मैंने ही नहीं किया था। उसके बाद जब आ, मम्मी ने भी बहुत बताया, सभी ने सभी ने बहुत बताया, मम्मी ने बहुत बताया था, मेरे सासू माँ ने बहुत बताया, उनकी बहुत इच्छा थी, लेकिन वो मैं पूरा नहीं कर पाई थी। तो उसके बाद जब ये वापस आए तो मम्मी का ऐसा हो हो गया था अचानक मार्च में। फिर उसी महीने कोइंसिडेंटली मिरेकली भगवान की कृपा जो भी बोली, उसी महीने में प्रेग्नेंट भी हुई थी मार्च में। मिरेकल इसलिए बोल रही हूँ मैं क्योंकि उस टाइम मेरा कॉपर्टी भी लगा हुआ था, सो कॉपर्टी था, तो उसी में ये इशू होना मतलब ये मेरे लिए मिरेकल है। तो जो भी हो, मम्मी भी चाहती थी शायद, लेकिन आ, नहीं हुआ उस टाइम। तो उसके बाद आ, उसके बाद से सब कुछ सही सही था। फिर सितंबर में मेरा वो जो प्रेगनेंसी था वो कोई किसी भी कारण से वो मिसकैरेज हो गया था। और उसके बाद फिर डॉक्टर ने सिक्स मंथ का गैप बोला था कि सिक्स मंथ के अंदर कुछ भी नहीं इशू होना चाहिए। तो बहुत ब्लीडिंग हुआ था मेरा, बहुत मतलब ब्लड लॉस हुआ था बहुत ज़्यादा, तो इसकी वजह से मैंने उस टाइम ट्राई नहीं किया। और अभी जब ये तो पूरा प्लानिंग था हमें लेने की, ये पूरा प्लानिंग करके लिए थे, लेकिन वो जो हुआ था वो मिरेकली था। आ, तो शायद भगवान को यही इच्छा थी। और इतना दिन बाद बोलते हैं ना कुछ चीज़ हमारे हाथ में नहीं होता है, और उसके बाद हम सोचते हैं कि यही शायद है, इसी के लिए शायद ऐसा कुछ सब कुछ हो रहा था। तो अभी जो है वो तो आप सभी के सामने है। और मुझे वैसे कोई दिक्कत नहीं थी, मैंने बताया कि कारण क्या था मेरा इतना दिन बाद सोचने का, लेकिन मेरे हस्बैंड का बहुत मन था, बस मेरी वजह से सोचिए कि ये नहीं हुआ।
और अभी जो भी हो, आप ही अभी सब कुछ आप सभी के सामने है, आप लोगों की ब्लेसिंग है और सच में आप लोगों की ब्लेसिंग की वजह से ये कुछ महीना मेरा गुजर जाए अच्छे से। और
आप सभी से बात करते करते बेल मतलब दरवाजे की बेल भी बज गई, ये भी आ गए हैं, बाबू को साथ में लेके आ गए थे, तो इसलिए मैं थोड़ा चेंज करने के लिए, फ्रेश होने के लिए चली गई। तो ये अभी खाना लगा रहे हैं। वैसे आने के बाद ना मैं खाना बनाती हूँ, ये लगा देते हैं खाना और सब साथ में बैठ के उसके बाद खाना खाते। बाबू भी नहा के आ चुकी है। तो ये था कुछ मेरा ट्रेजेडी या स्टोरी, जो भी बताइए आप। तो ये था एक छोटा सा स्टोरी, मेरा स्ट्रगल, मेरा ग्यारह साल बाद प्रेगनेंसी का मेरा ये जर्नी।
मुझे अभी बहुत रास्ता आगे भी चलना है, आप लोगों को साथ में लेके, आप लोग प्लीज़ मेरे साथ रहिएगा और जैसे ब्लेसिंग अभी भी देते हैं वैसे ही दीजिएगा मुझे भी और मेरे आने वाले बेबी को भी। तो चलिए आज के लिए फिर इस ब्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आशा करूँगी आज का ब्लॉग भी आपको ज़रूर पसंद आया होगा।